जन्म कुंडली के नौवें भाव में बैठे हुए केतु देव, पहले नौवें भाव को समझ लेते हैं। नौवां भाव धर्म का होता है, भाग्य का होता है, आपकी हवाई लंबी यात्राओं का होता है। बृहस्पति इस भाव के मालिक कहलाते हैं। और केतु धारणा है, क्या धारण किया हुआ है, आपकी इंटेंशन क्या है, आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं तो उसके प्रति आपने क्या सोच अपनी तैयार की हुई है, क्या आपकी धारणा है, धर्म क्या है आपका, किस तरह की कर्तव्य सोच को आप आगे लेकर के चलते हैं। इसी प्रकार से जब नौवें भाव के अंदर केतु देव बैठे हों तो व्यक्ति के अंदर हमेशा अपने माता पिता के प्रति ये सोच पैदा हो जाती है कि सारी उम्र हमारे लिए उन्होंने जो किया, जो उनके किए हुए एहसान हैं, वो हम कभी नहीं भुला सकते। इस धारणा को धारण करते हुए व्यक्ति जीवन पर्यंत अपने माता पिता की सेवा में लगा रहता है और उसकी ये आदत हो जाती है, उसकी ये धारणा हो जाती है, उसकी वो हमेशा बातों में भी यही बात, यही चीज झलकने लग जाती है कि माता पिता और अपने गुरुओं का हम एहसान सारी उम्र नहीं चुका सकते। यहाँ पर बैठे हुए केतु देव का एक और अच्छा फल व्यक्ति को मिलता है। यदि अच्छी कंडीशन में बैठे हों या व्यक्ति ने इनको अपनी सोच के और अपने कर्म के अनुसार इनको अच्छा कर लिया हो तो व्यक्ति किसी निसंतान को भी यदि आशीर्वाद दे दे संतान पैदा होने का, तो उसके घर में संतान भी पैदा हो जाती है। हमारी पूज्यनीय लाल किताब में इसके बारे में कहा जाता है कि ऐसे व्यक्ति का आशीर्वाद उस दंपत्ति के लिए, उस जीवन के लिए विधाता का आशीर्वाद बन जाता है या आदेश बन जाता है। अब यहाँ पर कुछ बातें जरूर समझ लेनी चाहिए। जब नौवें भाव में केतु देव बैठे हुए हैं इस प्रकार से, तो उनकी आठवीं दृष्टि चौथे भाव में पड़ेगी। तो जब चौथे भाव के अंदर आठवीं दृष्टि पड़ती है तो उसे बहुत अच्छा नहीं माना जाता, जिसके कारण चंद्रमा के फल कहीं ना कहीं से कमजोर हो जाते हैं। और जब चंद्रमा के फल कमजोर इस परिस्थिति में हो तो मामा परिवार को थोड़ा समस्याएं आ जाती हैं, मामा परिवार के साथ थोड़ी सी अनबन रहने लग जाती है, या मामा के घर ऐसा व्यक्ति जब भी जाएगा तो उनको समस्याएं आ जाती हैं।
साथ ही साथ यहाँ पर एक बात और भी सोचने लायक है, जन्म कुंडली के अंदर चंद्रदेव कहीं भी बैठे हों, यहाँ पर चंद्रमा का फल थोड़ा सा कमजोर हो जाता है। नतीजा ये हो जाता है कि व्यक्ति को बेसिक एजुकेशन या बेसिक फंडामेंटल्स उसको कितना भी समझाने की कोशिश करो, वो वही करेगा जो उसकी अपनी सोच के अनुसार, जो उसकी धारणा के अनुसार उचित होगा। इसलिए केतु नौवें घर वाले व्यक्ति को कुछ भी समझाना उचित नहीं होगा, वो वही करेगा जो उसको सबसे बेहतर लगेगा। यहाँ पर एक बात आपको और भी समझ लेनी चाहिए, जन्म कुंडली के तीसरे भाव में केतु देव के शत्रु ग्रह जैसे चंद्रमा हो गया, जैसे मंगल भी हो गया, अगर ये आकर के बैठ जाएं तो व्यक्ति को संतान सुख में भी देरी मिलती है, व्यक्ति को स्वयं अपनी सोशल एसोसिएशन का अच्छा सुख नहीं मिलता, उसके पराक्रम का कोई बहुत अच्छा सुख नहीं होता, छोटे भाई बहनों के साथ अक्सर विरोध चलता रहता है। आपकी जन्म कुंडली के अंदर यदि केतु देव नौवें भाव में है और आपके साथ एज it is ऐसा होता है, और ये कंफर्म है, जो मैंने शुभ फल बताए वो आपके साथ ऐसे ही चलेंगे। क्या ऐसा होता है? नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और यदि आप अपनी जन्म कुंडली का सबसे सटीक फलादेश चाहते हैं, यानी आप अपनी सलाह कंसल्टेंसी मुझसे लेना चाहते हैं, तो नीचे स्क्रीन पर दिए नंबर पे कॉल करके आप अपना अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और यदि अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। इसके साथ साथ अब तो मैंने ये आपको बताया कि केतु का जो शुभ फल मिलता है, लेकिन जिन लोगों को केतु का अशुभ फल मिल रहा हो वो कौन से उपाय करें, तो बता देता हूं। जोड़ों के दर्द हो, संतान संबंधी समस्याएं हो, या फिर ब्लड यानी खून संबंधित रोग घर के अंदर हो गए हैं, विशेष तौर पे यदि जातक को हो गए हों, तो ऐसी परिस्थिति के अंदर जैसे मैंने देखो, ये मेरे भाई और बड़ों के लिए ये मैं उपाय बता रहा हूं, जैसे मैंने अपने कान में सोना डाला हुआ है, अपना मैंने ईयर पियर्सिंग कराया हुआ है, इसी तरीके से आप अपना कान छेदन करवा करके सोना जरूर पहने। नंबर एक उपाय। नंबर दो उपाय, अगर आप किसी ऐसे डिपार्टमेंट में हैं या आपके साथ ऐसी सिचुएशन है आप कान छेदन नहीं करा सकते, तो आप अपने कान के पीछे अपनी इस वाली उंगली से, बृहस्पति की उंगली से आप यहाँ पर केसर का या हल्दी का तिलक कान के पीछे जरूर लगाएं। नंबर तीन उपाय, केतु का काम हो जाता है छुपा हुआ, दबाया हुआ, गुप्त रूप से। तो आपके घर के अंदर जितना भी छुपाया हुआ सामान, विशेष तौर पे देवी देवताओं की और भगवान की फोटोज हों, उनको सबको घर से बाहर निकाल करके आप उनको पूजा स्थल में रखाइए, या फिर आप उनकी घर पे पूजा सही स्थान पे रख करके करना शुरू कर दीजिए। नंबर चार उपाय क्या किया जाए, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके आप अपने घर के अंदर सोना इकट्ठा जरूर करते रहिएगा, क्योंकि यहां पर बैठे हुए केतु देव के बारे में कहा जाता है जितना ज्यादा आपके घर के अंदर सोना होगा उतनी आपकी संतान, आपका बृहस्पति यानी कि आपका केतु भी अच्छा फल देगा, बृहस्पति भी देगा और आपको सूर्य और मंगल का भी अच्छा फल मिलेगा। चंद्रमा के शुभ फल के लिए क्या करें, जो मैंने आपको बताया ना, बेसिक फंडामेंटल्स को भी तो ठीक करना जरूरी है ना, क्योंकि कब तक आप ऐसे चलेंगे। तो ऐसी परिस्थिति के अंदर आप अपने घर के अंदर चांदी भी ज्यादा से ज्यादा इकट्ठा करते रहिए, यानी कि आपके घर के अंदर इन शॉर्ट्स जितना ज्यादा सोना चांदी होगा उतना ज्यादा आपके ग्रह आपको अच्छा फल देंगे। और मेरा तो लक्ष्य ही यही है कि आपका घर हमेशा सोने चांदी और हीरे जवाहरात से भरा रहे। इसी प्रकार की मैं आपको कंसल्टेंसी दूं जिससे आप अपने जीवन के अंदर हमेशा सुखी रहें, सामर्थ्यवान रहें, समृद्धवान रहें और स्वास्थ्यवर्धक अपना जीवन व्यतीत करें। आपसे आज्ञा लेता हूं, फिर मिलता हूं। जय माता दी।